बच्चों, आज हम क्लास नाइन्थ का वर्कशीट नंबर थ्री करने जा रहे हैं। यह दिनांक 9 अप्रैल 2021 के लिए है और टॉपिक चल रहा है हमारा संख्या पद्धति, उसमें है रैशनलाइजेशन, हर का परिमेयीकरण करना। तो आइए देखते हैं बबलू की गणित का कौन सा सवाल हर कर रहा है, हल कर रहा है। तो वन बाय रूट टू को रूट टू से ऊपर नीचे समान संख्या, अब देखिए ऊपर वाले को अंश कहते हैं, नीचे वाले को हर कहते हैं। अब समान संख्या से ऊपर नीचे गुणा भाग करने पे कोई फर्क नहीं पड़ता, वही रहता है। तो हम इसको यदि हम सॉल्व करते हैं तो आपका आ गया, ये रूट टू हट जाएगा तो ये हो जाएगा रूट टू आ जाएगा, और यहाँ रूट टू को रूट टू से हटा मल्टीप्लाई किए तो दो रखने, दो हो गया। इसमें क्या होता है, नीचे में रूट नहीं रहना चाहिए, जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, मानक रूप है, हर के रूप में अपरिमेय संख्या नहीं होनी चाहिए। तो अब देखते हैं संख्या में हर का परिमेयीकरण करना है, यानी नीचे में जो है हर में अपरिमेय संख्या जो है उसको हटाना है। तो यहाँ पे रूट टू है, तो अंश और हर दोनों में रूट टू से गुना किया तो हर में अब रूट टू हट गया, क्योंकि रूट टू को रूट टू से हमने मल्टीप्लाई किया तो दो हो गया। ठीक है, अब आप भी प्रयास कीजिए। यहाँ पे रूट तीन है तो वन बाय रूट, तो यहाँ पे रूट तीन और यहाँ पे रूट तीन से करेंगे मल्टीप्लाई तो क्या हो जाएगा, रूट तीन अपॉन में तीन। और यहाँ भी अब रूट सात और ये रूट सात, ये यदि हम करेंगे तो ये हो जाएगा रूट सात अपॉन में सात। ठीक है, और यहाँ पे टू रूट फाइव है तो इसको रूट फाइव से ऊपर और रूट फाइव से नीचे करें तो ये हो जाएगा टू रूट फाइव अपॉन में फाइव, नीचे जो है रूट हट रहा है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे इसको कुछ बच्चे ऐसे भी कर सकते हैं रूट टू को ऊपर, और क्योंकि रूट टू ही अपरिमेय संख्या है तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो इसको करेंगे तो ये हो जाएगा टू रूट टू अपॉन में तीन तो है ही, और रूट टू को रूट टू से करेंगे तो दो हो गया, यानी two root two by three आ गया। और कुछ बच्चे ऐसे भी कर सकते, वो भी गलत नहीं है, टू अपॉन में थ्री रूट टू, और क्योंकि उनको यह बताया गया है जो कि रूट टू में जो कोई संख्या है उस प्लस माइनस नहीं है तो उसी संख्या से ऊपर नीचे करें।
थ्री रूट टू अपॉन में थ्री रूट टू। अब इसको करेंगे तो ये ऊपर वाला मल्टीप्लाई करेंगे तो सिक्स रूट टू हो जाएगा और इसको करेंगे थ्री को थ्री से करेंगे थ्री थ्री जा नाइन, रूट टू को रूट टू से करेंगे तो ये हो जाएगा दो। अब इसको काटें तो तीन तिया नौ, तीन दूनी छः, तीन से काट रहे तो तीन दूनी, तीन तिया नौ और तीन दूनी छः, और दो से काट रहे तो ये हो गया, तो ये हो जाएगा आपका रूट टू बाई थ्री। यही संख्या इसमें भी आया है, ठीक है। अब हमने हर में से अपरिमेय संख्या को हटा लिया, एक परिमेय संख्या में बदलना सीखा। इसी तरह से हम हर का, इसी प्रक्रिया को हर का परिमेयीकरण कहते हैं। आइए दूसरे कुछ और भी उदाहरण लें जिस अब देखिए वहाँ पे तो आसान दिया हुआ है, यहाँ पे प्लस माइनस के रूप में होता है नीचे में। तो हम देखें हमें जोड़ा बनाना है एक ए प्लस बी और दूसरा होना चाहिए ए माइनस बी। यदि प्लस वाला दिया हुआ है तो आप माइनस वाले से गुना भाग करें, क्योंकि नीचे में हमें अब A square minus B square लाना है। अब यहाँ पे देखिए, यहाँ पे थ्री रूट टू है और टू रूट थ्री है, तो इसका जोड़ीदार क्या होगा, माइनस वाला, तो माइनस से हमने कर दिया ऊपर नीचे गुना, तो इसको वन से किए तो ये हो गया, और नीचे इसका स्क्वायर टू का स्क्वायर फोर और रूट थ्री का स्क्वायर थ्री, जिसका कारण ये two minus root three by one हुआ, तो वन को छोड़ करके ऐसे लिखे। इसी प्रकार अब यहाँ पे minus five root three minus root five है, तो इसको हमने माइनस फाइव लिखा। अब इसका जोड़ीदार माइनस है तो प्लस में होना चाहिए, तो हमने लिख दिया। अब माइनस फाइव को इससे हमने जब गुणा की, इससे इसको गुणा किया तो यही लिखा, और इसका स्क्वायर हो जाएगा रूट थ्री का स्क्वायर तीन और माइनस रहेगा और पाँच रूट पाँच का स्क्वायर पाँच, तो ये हो गया। और माइनस काट भी सकते हैं। अब इसी तरह आपको भी करना है तो आप यहाँ पे क्या करेंगे, इसका जोड़ीदार थ्री माइनस रूट फाइव और थ्री माइनस रूट फाइव से गुना भाग किए, तो ये हो जाएगा ऊपर में थ्री माइनस रूट फाइव, क्योंकि वन से गुना करेंगे वही होगा, तो तीन का स्क्वायर नौ और माइनस पाँच, तो रूट पाँच का स्क्वायर पाँच होता है, तो ये लिखेंगे three minus root five upon में, ठीक है। इसी प्रकार यहाँ इसका जोड़ीदार क्या होगा, प्लस में three plus root two upon में थ्री प्लस रूट टू।
तो three plus root two upon में अब तीन का स्क्वायर क्या हो जाएगा? नौ और माइनस रूट टू का स्क्वायर हो जाएगा टू। तो three plus root two upon में सेवन, ये हो जाएगा। इस तरह और भी सवाल करेंगे। अच्छा लगे तो लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर करेंगे। धन्यवाद।